Investment in securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing. नमस्कार दोस्तों, मैं Umesh Sharma chart analysis channel पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में बात करेंगे nifty bank nifty की, साथ साथ बताएंगे कि किस तरीके से nifty ने हल्की सी तेजी दिखाई, बट क्यों बाजार मुझे थोड़ा सा वीक लग रहा है, क्या रीजन है, वो हम ऑप्शन चेन के डेटा पे आपको दिखाना चाहेंगे। कौन से कौन से लेवल है जिनका आपको ध्यान रखना है और किस तरीके से nifty ने मॉर्निंग स्टार पैटर्न के अकॉर्डिंगली एक 200 पॉइंट की, कुछ 100 पॉइंट के आसपास की तेजी हमें देखने को मिली और कैसे हमारा एक 30-40 पैसे से एसएल बचा, उसके बारे में भी डिस्कस करना चाहेंगे। तो वीडियो आज की काफी इंटरेस्टिंग है, शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे, हमने nifty में एक पैटर्न भेजा था जिसको बोलते हैं मॉर्निंग स्टार पैटर्न, और मॉर्निंग स्टार के अकॉर्डिंगली क्या था कि हमने मॉर्निंग स्टार कैंडल के लो का स्टॉप लॉस दिया था। और अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो हमारा जो स्टॉप लॉस था कुछ 30-40 पैसे से बचा। यहाँ पे बाइंग इनिशिएट हुई थी, बाजार नीचे आया, लो का एसएल बचता था और लो का एसएल ना कटते हुए सीधा सीधा इसने क्या करा, हाई यहाँ पे दे लगा दिया कुछ 22,370 का। तो जो बाइंग इनिशिएट हुई थी वो 22,260 रुपए के आसपास हुई थी। बाजार आया, स्टॉप लॉस बचाया और यहाँ पे हमारा वन इस टू वन का जो टारगेट था वो हमारा यहाँ पे अचीव हो गया। इसके साथ साथ दोस्तों हमने एक मैसेज और किया था, उसके बारे में भी डिस्कस करना चाहूंगा। हमने एक मैसेज किया था यहाँ पे, अगर आप देखेंगे तो हमने बताया था कि भाई अभी nifty में ना ओपन इंटरेस्ट जो है वो कॉल साइड बहुत ज्यादा है। कॉल साइड ज्यादा होने की वजह से लग रहा था कि बाजार में तेजी ज्यादा देखने को नहीं मिल सकती, बट जो मॉर्निंग स्टार पैटर्न था उसके अकॉर्डिंग लग रहा था कि कुछ 60, 70, 80 पॉइंट, 100 पॉइंट की तेजी तो दिखाई देगी, बट वहां से बाजार रिवर्सल भी उसमें देखने को मिल सकता है। तो हमने एक और मैसेज डाला था यहाँ पे, अगर आप देखेंगे वो आपको देखने को मिलेगा कि कॉल साइड ओपन इंटरेस्ट ज्यादा है, nifty 22,340, 350 के आसपास से रिवर्स ले सकता है। ये मैसेज हमने डाला था ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट में। अब यहाँ पे क्या हुआ वो मैं आपको डायरेक्टली चार्ट पे दिखाना चाहूंगा और इसको थोड़ा सा डिटेल में भी बताऊंगा। अब यहां से बाजार गया और उसने बाजार ने जो हाई बनाया, यहाँ पे nifty देखेंगे कितना बना, 22,370 के आसपास। हमने बताया था 350, 360 के आसपास बाजार जाएगा, 340, 350 के आसपास जाएगा, वहां से रिवर्सल आएगा। तो वहां से सीधा सीधा इसने लो बनाया कितना, 22,240 का। तो यहां से कुछ 100 पॉइंट के आसपास की गिरावट हमें देखने को मिली। तो पहले तो पैटर्न बना, वहां से 100 पॉइंट मिले, फिर 340 के आसपास बोला कि बाजार गिरेगा, वहां से 100 पॉइंट मिले। तो काफी लोगों के हमारे मैसेजेस आए, भाई आपको कैसे पता चलेगा कि 340, 350 के आसपास ही रिवर्सल मिलेगा। तो उसको मैं बहुत ज्यादा डिटेल में आपको समझाना चाहूंगा। अब देखो दोस्तों, जब भी मॉर्निंग स्टार पैटर्न होता है तो मॉर्निंग स्टार क्या होता है पहले इसको समझेंगे। जो डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करता है, जो डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। अब डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करने के लिए मॉर्निंग स्टार पैटर्न बना, वहां से बाजार में तेजी देखने को मिली। और इसके बाद हमने एक एरिया निकाला जो था 22,350 का। क्यों निकाला, क्या रीजन था, क्योंकि इसका जो वन इस टू वन का टारगेट था वो 22,350 के आसपास था, वो ही एक रेंज थी। अब हमें क्यों लगा कि यहीं से बाजार में रिवर्सल मिलेगा, उसका सबसे बड़ा कारण था वो मैं आपको ऑप्शन चेन के डेटा पे दिखा देता हूं। तो यहाँ पे कहना चाहूंगा दोस्तों, जो हमारा Telegram Channel है उसको ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। जब भी लाइव मार्केट में कुछ मैसेजेस होते हैं हमारे आते हैं, जैसे चार्ट से रिलेटेड, कुछ एजुकेशनल, कुछ ओपन इंटरेस्ट का डेटा वगैरह, हम ये सारी चीजें वहां पे शो करते रहते हैं। तो आप हमारा जो हमारा Chart Analysis का पब्लिक Telegram Channel है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसके थ्रू ज्वाइन कर लीजिए। अब अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे 22,300 की स्ट्राइक है। अब 22,300 की स्ट्राइक पे पाँच स्ट्राइक ऊपर पाँच स्ट्राइक नीचे मैं ले लेता हूँ। अब अगर आप देखेंगे तो यहाँ से आपको सीखने को ये मिलेगा कि 22,300 में जो पुट की साइड का जो ओपन इंटरेस्ट है वो देखेंगे कितना, 48 लाख, 24 लाख, 56 लाख, 27 लाख, 55 लाख एट द मनी पे, ठीक है। और वहीं पे अगर हम कॉल साइड देखते हैं तो कॉल साइड में यहाँ पे दिखेगा 36 लाख, 87 लाख, 38 लाख और 1 करोड़ 10 लाख के आसपास का ओपन इंटरेस्ट है। और ये कौन सी स्ट्राइक पे है दोस्तों, 22,500 की स्ट्राइक पे। अब 22,500 पे 1 करोड़ के ऊपर का ओपन इंटरेस्ट है कॉल साइड में, 22,400 में बहुत बड़ा ओपन इंटरेस्ट है। साथ साथ अगर स्ट्राइक अगर आप एट द मनी पे भी देखें तो 61 लाख के आसपास का ओपन इंटरेस्ट आ रहा है, कुछ 62 लाख के आसपास हो गया, और यहाँ पे है दोस्तों 55 लाख के आसपास। तो पुट साइड में ओआई बहुत ज्यादा कम है, राइटर बहुत कम है, सबसे ज्यादा जो राइटर है वो कॉल साइड में बैठे हुए हैं और उसके अकॉर्डिंगली मुझे लग रहा है कि बाजार में जो एक सेलिंग का प्रेशर है वो देखने को मिल सकता है। तो इस वजह से मुझे लगा कि वन इस टू वन का ही टारगेट आएगा मॉर्निंग स्टार का और वहां से रिवर्सल मिलेगा, क्योंकि बाजार जो लग रहा है, क्योंकि 22,500 पे ओआई जो 1 करोड़ 10 लाख के ऊपर है और लगातार बढ़ते जा रहा है। तो बाजार जो है इंट्राडे में या फिर एक दो दिन में तो 22,500 मुझे लगता नहीं कि एक ब्रेक करेगा, gap up gap up gap down हो गया तो एक अलग चीज है, तो इतनी जल्दी ब्रेक करेगा नहीं। तो वो जो 22,350 का जो लेवल था, जो कि वन इस टू वन का बाइंग का जो टारगेट लग रहा था, वहां पे सेलिंग अपॉर्चुनिटी बनाई जा सकती है। रीजन क्या है, क्योंकि ओआई ज्यादा होने की वजह से सेलिंग प्रेशर ज्यादा है और सेलिंग प्रेशर जब ज्यादा होता है तो आप सेल ऑन राइस की स्ट्रेटेजी का यूज कर सकते हैं, जो कि हमने Telegram Channel पे क्लियरली लिख दिया था। तो आप हमारा Telegram Channel जरूर ज्वाइन करिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसी लिंक के थ्रू ही आप ज्वाइन करिएगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने आपको ओपन इंटरेस्ट के बारे में बता दिया। तो 22,500 ब्रेक होना मुझे लगता है बहुत मुश्किल है। अगर आपको लग रहा है कि 22,500 ब्रेक होता है तो उस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, अगर बाजार तेज होता है, थोड़ा बुलिश होता है और यहाँ पे ओआई जो है लगातार घटता है, लगातार घट के 22,600 पे जा रहा है, जो मूव होते हैं ना, मतलब जो राइटर हो रहे हैं वो मूव हो रहे हैं अलग स्ट्राइक पे, तो वहां पे फिर आपको पता लग जाता है कि हाँ हो सकता है कि बाजार में तेजी देखने को मिल सकती है। बट अगर एक ही स्ट्राइक पे लगातार ओआई बढ़ते जा रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे बाजार में सेलिंग देखने को मिलेगी और ओआई जो बढ़ है वो कॉल साइड में है। अगर वही चीज पुट साइड में होती है तो वहां पे आपको अंदाजा मिल जाता है कि बाजार में तेजी देखने को मिल सकती है। तो हम डायरेक्टली क्या है, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट का चार्ट ही नहीं देख रहे हैं, हम इसके अलावा हम टेक्निकल चार्ट्स भी देख रहे हैं। अब टेक्निकल चार्ट कैसे देखना है वो मैं आपको बता देता हूँ। अगर हम nifty का थोड़ा सा डेली का चार्ट पे चले जाए या फिर हम वीकली के चार्ट पे चले जाए तो वीकली के चार्ट पे पैटर्न बना हुआ है। अगर आप देखेंगे इस तरीके का पैटर्न आपको फिलहाल देखने को मिला और ये पैटर्न जो है इसको अगर हम थोड़ा सा समझेंगे तो ये पैटर्न में यहाँ पे एक बॉक्स पैटर्न आपको दिखाई दे रहा है, साथ साथ नेगेटिव डाइवर्जेंस है। तो उसकी वजह से मुझे लग रहा है कि बाजार जो है एक बार बाईस हजार कुछ इक्कीस हज़ार सात सौ से आठ सौ के आसपास आना चाहिए। थोड़े से बड़े टारगेट्स दे रहा हूँ क्योंकि ऐसा चार्ट पे लग रहा है। वहीं पे दोस्तों मैं इसको अगर डेली चार्ट पे लगाना चाहूँ, वन डे के चार्ट पे लगाऊँ, तो वन डे के चार्ट पे भी कुछ इस तरीके से मुझे पैटर्न दिखाई दे रहा है। उस पैटर्न के बारे में थोड़ा सा बताने से पहले मैं डायरेक्टली आपको यहाँ पे समझा देना चाहता हूँ। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे ही अपने सपोर्ट लेवल पे खड़ा हुआ है, ये ट्रेंड लाइन के सपोर्ट पे है। और आज का जो लो है वो बहुत ही क्रूशियल लो था, बाईस हजार जो दो सौ के आसपास बाजार गया था। मैं एग्जैक्टली आपको फिगर बता देता हूँ, बाईस हजार एक सौ पिचासी के आसपास गया था। अगर कल के दिन बाजार जो है वो बाईस हजार एक सौ सत्तर के नीचे जाता है तो वहां से आपको एक बड़ा फॉल देखने को मिल सकता है। तो बाईस हजार एक सौ सत्तर बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, बाईस हजार दो सौ मान के चलो, उसके नीचे क्लोजिंग दे देता है तो बाजार में फ्री फॉल देखने को मिलेगा। और बाईस हजार पाँच सौ जो है वो एक, एक रेजिस्टेंस लेवल है, लग भी नहीं रहा बाजार उसके ऊपर जा सकता है। तो बाजार जो है अगर भाई देखे तो बाईस हजार पाँच सौ का एक रेजिस्टेंस लेवल है और सपोर्ट जो है वो बाईस हजार यहाँ पे देखेंगे दो सौ के आसपास का है। तो एक रेंज बनी हुई है बाजार में, एक रेजिस्टेंस सपोर्ट की, इसके बीच में ही बाजार क्या है ट्रेड करा रहा है। अभी क्या प्राइस रहा बाईस हजार तीन सौ के आसपास। तो यहाँ पे मेरे हिसाब से क्या करिए, अगर बाजार थोड़ा सा भी बुलिश होता है तो आप वहां पे अपनी सेल अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं। हालांकि मैं ये नहीं कह रहा कि भाई आप सेल कर दो, क्योंकि यहाँ पे मैं कह देना चाहता हूँ दोस्तों कि अगर आप बाय सेल करते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से या फिर अपनी खुद की सेल्फ एनालिसिस से ही करिए। यहाँ पे मैं आपको बाय सेल करने के लिए नहीं कह रहा, ये जो वीडियो है वो एजुकेशनल पर्पज से आपके लिए बना रहा हूँ मैं। यहाँ पे दोस्तों क्या है कि बाईस हजार तीन सौ पचास चार सौ की एक रेंज ऐसी है कि आप बाईस हजार पाँच सौ का स्टॉप लॉस रख के आप सेल पोजीशन बना सकते हो। और जब बाईस हजार दो सौ के नीचे बाजार जाता है तो वहां पे आपको प्रॉफिट बुक नहीं करना है। दोस्तों यहाँ पे फिर से मैं कहना चाहूंगा ये एजुकेशनल पर्पज है। अगर मेरा ट्रेड होता तो मैं कैसे बनाता, मैं उसके बारे में चर्चा करना चाह रहा हूँ। हो सकता है ऐसे ट्रेड या ऐसी पोजीशन मेरे क्लाइंट की भी हो सकती है या मेरी भी हो सकती है। अब यहाँ पे अगर बाईस हजार दो सौ के नीचे जाता तो मैं प्रॉफिट बुक नहीं करूंगा, मैं वहां पे और भी ज्यादा सेलिंग में एवरेज करूंगा। अब कहोगे भाई सेल में एवरेज कैसे होती है? होती है भाई, बड़ा पैसा जब बनाना है ना मार्केट में तो सेल में आप अपने प्रॉफिट में प्रॉफिट बुक मत करो, प्रॉफिट को में अपनी पोजीशन ऐड करो। बोलते हैं ना भाई ट्रेंड को फॉलो करो, ट्रेंड को फॉलो करना, ट्रेंड से लड़ना नहीं है। कि कई लोगों के मैसेज आते हैं ना सर बाजार गिर रहा है कब बाय करे हमें ये बता दो। अरे भाई लड़ना क्यों है बाजार से, अगर गिर रहा है तो आप भी गिरने का मजा लो, आप भी पुट खरीद सकते हो उसमें। यहाँ पे कहने का मतलब है कि आपको ना फॉलो करना है ट्रेंड को। अगर बाजार लग रहा है कि बाजार वीक है तो वीक है तो उसमें बाय करने की कोशिश मत करो, उसमें सेल की अपॉर्चुनिटी या फिर सेल क्वांटिटी डालो उसमें। आपको पता बाईस हजार दो सौ के नीचे बाजार और वीक है तो आप और सेल करो, लग रहा है थोड़ा नीचे है तो आप और भी ज्यादा सेल कर सकते हो। तो उससे क्या होता है कि आपने ऊपर लेवल पे भी सेल करा, नीचे लेवल पे भी सेल करा, तो आपकी एवरेज अच्छी हो जाती है और बाजार जब आपके फेवर में चलता है तो वहां से आप बड़ा पैसा कमाते हो। जो बड़े ट्रेडर होते हैं उनका काम करने का स्टाइल यही होता है। बट स्मॉलर ट्रेड होते हैं जो दिमाग से थोड़ा सा, मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि पैसे से छोटे होते हैं, जो थोड़ा सा मेंटली तौर पे स्टॉक मार्केट में थोड़े छोटे होते हैं, वो क्या करते हैं, वो जल्दी जल्दी प्रॉफिट बुक करने की कोशिश करते हैं, वो खेलते रहते हैं, आज प्रॉफिट कर लिया, लॉस कर लिया, प्रॉफिट कर लिया, लॉस कर लिया, एक दिन बड़ा लॉस कर लिया। ये आपके साथ भी होता होगा। बट जो बड़ा ट्रेडर होता है वो ट्रेंड को फॉलो करता है और जब वो प्रॉफिट राइड करता है तो उसमें क्वांटिटी ऐड करता है, प्रॉफिट में एवरेज करते हैं। एक वर्ड है प्रॉफिट में एवरेज करना, तो जो प्रॉफिट में एवरेज करता है ना वो हमेशा बाजार से जीतता है। बट उसके लिए आपको ट्रेंड के बारे में अच्छी तरीके से पता होना चाहिए, Technicalanalysis होने पता होना चाहिए, आपको ऑप्शन चेन का डेटा अच्छी तरीके से रीड करना होना चाहिए, तब आप बाजार से पैसा लेके जाएंगे। इसके अलावा बहुत सारी स्ट्रेटेजीज है, सुपर ट्रेंड है, मैंने कल की वीडियो में बताया था। इसके अलावा और मूविंग एवरेज वगैरह यूज कर सकते हैं प्रॉफिट राइड करने के लिए, वो एक अलग अलग स्ट्रेटेजी है, उसके ऊपर बोलोगे मैं तो अलग से वीडियो बना दूंगा। तो भाई ये हो गई nifty की बात। तो अभी हमने दस मिनट nifty की बात करी है, तो जल्दी से bank nifty के बारे में बात कर लेते हैं। और bank nifty का चार्ट अगर आप देखेंगे तो bank nifty में आज टू सिक्सटी फोर पॉइंट की गिरावट देखने को मिली है। और जैसा कि आपको बताया था हमने अभी कुछ टाइम पहले कि भैया nifty यहाँ पे bank nifty में एक शूटिंग स्टार पैटर्न बना था, और यहाँ पे हमने कल बोला था कि भाई सेल सेल है, सेल करके चलिए। तो कल भी बाजार गिरा था और आज भी बाजार गिरा है। तो हमारा जो जो bank nifty का टारगेट है वो तो हमारा अचीव हो गया। तो bank nifty तो मैं तो मुझे अभी कुछ नहीं कहना, अगर मैं पंद्रह मिनट का चार्ट भी इसका लगाता हूँ bank nifty का, तो पंद्रह मिनट के चार्ट पे यहाँ पे एक पैटर्न बन रहा है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एक छोटा सा स्मॉलर यहाँ पे आपको एक ट्रायंगल देखने को मिलेगा। अब आपको एक चीज बताऊं, मैं आपको दिल से एक चीज बता रहा हूं दोस्तों, छोटे छोटे ट्रायंगल है ना, उसका इंपैक्ट बहुत पावरफुल है। आपने कल रिलायंस में देखा, रिलायंस में क्लोज होते समय मैंने क्या एक ट्रायंगल का पैटर्न भेज दिया था, कल आपको वीडियो में भी बताया था कि ट्रायंगल बना है, यहाँ से ब्रेकआउट है। और आज क्या हुआ, खुलते बाजार में ब्रेकआउट था, अच्छा खासा ब्रेकआउट हुआ, बाजार नीचे था, रिलायंस ऊपर था। क्यों था? ट्रायंगल की वजह से। अब यहाँ पे bank nifty को अगर आप देखेंगे तो bank nifty में अड़तालीस हजार अड़तालीस हजार एक सौ पचास मान के चलिए, ये क्रूशियल रेजिस्टेंस है। अगर इसके ऊपर जाता है तो फट जाएगा, फट सकता है। मतलब ये लैंग्वेज मैं यूज कर रहा हूँ, जब मैं दो हज़ार बारह में काम करता था तो <laughs> मेरे कुछ गुजराती दोस्त हुआ करते थे, तो इस तरीके की बात करते थे, फट सकता है, गिर सकता है, ये लैंग्वेज थी उस टाइम की लैंग्वेज थी, ठीक है। तो इस इस वजह से मैं ये लैंग्वेज यूज कर रहा हूँ। तो वही चीज़ है कि फट सकता है बाजार, मतलब ऊपर जा सकता है, इसका मतलब ये हो सकता है। और यहाँ पे जो सपोर्ट लेवल है, सपोर्ट लेवल है अड़तालीस हजार का, और अड़तालीस हजार के नीचे गया तो यहाँ से धड़ाम से गिर भी सकता है। तो दो लेवल है, अड़तालीस हजार एक सौ पचास और यहाँ पे सपोर्ट है अड़तालीस हजार का। इसके ऊपर जाएगा तो तेजी आएगी, बड़ी तेजी, और इसके नीचे जाएगा तो फिर बड़ी मंदी आएगी। तो मेरी नजर यहाँ पे रहने वाली है bank nifty में, और अगर बाजार अड़तालीस हजार एक सौ पचास के ऊपर जाता है तो मुझे पता है कि मैं कौन से स्ट्राइक की कौन सी कॉल लूंगा, और अगर इसके नीचे जाता है तो मुझे पता है कि कौन से स्ट्राइक की कौन सी पुट लूंगा। उसके अकॉर्डिंगली फिर मैं क्या करूंगा, प्रॉफिट राइड कर सकता हूँ। और दूसरी बात दोस्तों, आपको पता है कि कल तो एक्सपायरी है, और एक्सपायरी वाले दिन bank nifty में किस तरीके से ट्रेड करना है आपको मैंने लेवल बता दिए हैं, और उसका आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे दोस्तों आपको कह देना चाहता हूँ कि ये सारी वीडियोस जो हैं वो एजुकेशनल पर्पज से हैं। अगर आप ट्रेड बनाते हैं तो उसमें रिस्क आपका अपना ही है, तो रिस्क लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह जरूर ले लीजिएगा। तो जो लेवल्स है दोस्तों वो मैंने आपको बता दिए हैं, ऑप्शन चेन का डेटा मैंने आपको रीड करना बता दिया है। साथ साथ आपको कहना चाहूंगा कि ये सारी चीजें अगर आप सीखना चाहते हैं, अगर आपको लग रहा है कि मैं खुद से सीख के करना चाहता हूँ, तो भाई हमारा कोर्स है Technicalanalysis का सात हजार नौ सौ निन्यानवे का, बहुत ज्यादा नहीं बोलूंगा दोस्तों, इसमें सारी स्ट्रेटेजीज बताई है, अट्ठाईस वीडियो है, दस घंटे का कोर्स है, उसको डाउनलोड करके भी आप देख सकते हैं, हमारी ऐप पे मिल जाएगा, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में, नहीं तो नीचे एक नंबर दिख रहा होगा उस पर आप कॉन्टैक्ट करिए, वहां से कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं।
इसमें स्टॉक सिलेक्शन, सेक्टर एनालिसिस, इसके साथ buy sell stop loss target कैसे लगाते हैं, ये सारी चीज़ें सिखाई जाती है। और अगर आपको ऑप्शन का ऑप्शन सीखना है तो ऑप्शन का या Technicalanalysis तो ऑप्शन का कॉम्बो कोर्स भी मिल जाएगा। प्राइवेट Telegram Channel मिलेगा, कोई डाउट है कोई क्वेरी है डायरेक्टली मेरे को कॉल कर सकते हैं। तो स्क्रीन पे नंबर है, उस पर आप कॉन्टैक्ट करिए। इसके अलावा दोस्तों कहना चाहूँगा कि हमारी एडवाइजरी सर्विसेज भी है, अगर आप चाहे कि आपको एडवाइजरी सर्विसेज ही लेनी है तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन पे है। हमारे दो ग्रुप हैं, उन दोनों ग्रुप में किसी का भी हिस्सा बन सकते हैं, वहां से आप डायरेक्ट हमारी एडवाइजरी भी ले सकते हैं। मैं सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट हूँ, तो मेरे पास लाइसेंस है तो मैं एडवाइजरी कर सकता हूँ। तो आज की वीडियो में मैंने आपको nifty bank nifty के बारे में बताया, साथ साथ ऑप्शन चेन का डेटा दिखाया, मुझे बाजार क्या लग रहा है उसके बारे में बताया। साथ साथ मैं आपको कहना चाहूंगा कि हमारा Telegram Channel को जरूर ज्वाइन करिएगा, डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, क्योंकि वहां पे सारी चीजें लाइव मार्केट में जो भी अपडेशन है वहां पे आपको मिल जाती है। तो आशा करूंगा आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।